राधे राधे। तो आज बाईसवां दिन है पुरुषोत्तम मास का और हम 21वें अध्याय पे चर्चा कर रहे हैं। आज भी इस अध्याय में भी अभी वही चर्चा चल रही है जो पिछले से पिछले दिन हमने चर्चा करी थी। एंड में भगवान ने उद्धव जी को बोला कि उद्धव जी, ये गुण और दोषों पे ज़्यादा चिंतन नहीं करना चाहिए क्योंकि ये अपने आप में एक दोष है, गुण और दोषों के चिंतन करना। तो आप इनसे ऊपर उठो। कल हमने पूरा अध्याय करा, उद्धव ने बार बार वही बात पूछी कि फिर आपने वेदों में क्यों बोला कि ये गुण है, ये दोष है, ये सब है। तो भगवान ने तीन पथ बताए, एक भक्ति योग, एक ज्ञान योग और एक कर्म योग। तो इसमें भगवान ने बताया कि जो लोग भक्ति योग में हैं, क्या क्या होता है ज्ञान योग, कर्म योग, भक्ति योग, ये भी बताया गया। और साथ ही फिर लंबी चर्चा भक्ति योग पे हुई और बताया कि जो लोग इन योगों को नहीं पालन कर रहे हैं तो उन लोगों के लिए ये विधि निषेध है, ताकि वो इन विधि निषेध से ऊपर आ सके। पर transcendental to these dos and don'ts is that we should not consider these dos and don'ts. मतलब इन गुणों और दोषों के ऊपर हम कब उठ सकते हैं? जब हम ये भक्ति योग में आके स्थित हो जाएंगे। जब हमारा जो ये वर्ण आश्रम धर्म जो हम पालन कर रहे हैं, इससे भी ऊपर हम भक्ति योग पे आ गए, तो उस स्थिति में आके फिर हमें गुण दोष वगैरह इस पे चर्चा नहीं करना चाहिए। तो एक ऊपर की स्थिति की बात करी है। और आज भी इस अध्याय में भी फिर से अभी वही चर्चा चल रही है कि गुण और दोषों की बात क्यों की गई और गुण और दोषों से कैसे ऊपर उठा जा सकता है। तो भगवान ने बोला, उद्धव, मैंने गुण और दोषों की चर्चा किसी वस्तु के आधार पर नहीं करी, ना किसी व्यक्ति के आधार पर करी, वो केवल उनके अधिकार के आधार पर की गई है। किस व्यक्ति का क्या अधिकार है, उस अधिकार के आधार पे ये बात की गई है। जैसे food for one is poison for other, तो हम ये नहीं बोल सकते कि भाई ये चीज गुण ही है, ये सबके लिए गुण है, ये दोष है, ये सबके लिए दोष है। समझ गए? सबका एक अलग अलग चरित्र है। इसीलिए जब व्यक्ति इन सब चीजों से ऊपर उठ जाता है तो कोई एक फिक्स डेफिनेशन को डिफाइन करना बड़ा मुश्किल है कि ये गुण है, ये दोष है। वो इस अध्याय में इसी को बता रहे हैं। जैसे जो मैंने अभी बोला, food for one is poison for other. अब एक किसान जो है वो सोचता है कि अभी जो मेरी फसल है उसमें वर्षा ना आए, वर्षा आ गई तो खराब हो जाएगा। जो व्यक्ति बाहर छतरी बेच रहा है वो सोचता है कि वर्षा ज्यादा से ज्यादा आए तभी मेरा काम चलेगा, मेरी छतरी बिकेगी। एक व्यक्ति जिसकी छत टपकती है वो सोचता है वर्षा ना आए नहीं तो मेरी छत से पानी गिरेगा। एक व्यक्ति वहीं पे जो काम ही करता है, ये बेलदार है, सीमेंट का और ईंट का काम करता है, वो सोचता है कि वर्षा आए तभी लोग मुझे बुला के काम ठीक कराएंगे। समझ गए? तो कोई भी चीज ऐसे नहीं बोली जा सकती कि ये खराब है, ये ठीक है, ये सही है, ये गलत है। इन सब चीजों से ऊपर उठना असल में भक्ति योग है।
हर व्यक्ति इस जगत में, जैसे उन्होंने बोला कि देखो अब ये बता रहे हैं कि कैसे गुण दोषों से ऊपर उठना चाहिए। हर व्यक्ति इस जगत में अच्छा या बुरा देखता है कि ये मेरे लिए अच्छा है, ये मुझे अच्छा करना चाहिए, मेरे लिए ये ठीक है, मुझे ये करना चाहिए। हर व्यक्ति अपने लिए अच्छा ही करता है, वो अच्छे बुरे की पहचान करके अपने लिए अच्छा ही चूज करता है कि भाई मुझे ये अच्छा करना है। तो ऐसा बोला गया कि जब सब अपने लिए अच्छा ही करते हैं तो क्या इस जगत में सब दुखी नहीं होते? तो भी होते हैं ना, दुखी होते हैं। तो इसका मतलब आप कितना भी गुण दोषों का चिंतन करो, इससे ऊपर एक भगवान की सत्ता भी है, वो होना ही होना है। जैसे हम स्वास्थ्य का ध्यान रखते हैं, हम हर चीज ऐसे तोलते हैं, ये हेल्दी है, ये अनहेल्दी है, ये नहीं खाना चाहिए, ये खाना। अब मेरे लिए जो हेल्दी है वो किसी के लिए अनहेल्दी हो सकता है, जो किसी के लिए अन, पता नहीं उसको क्या बीमारी है, उसका शरीर कैसा है, उसके लिए वो अनहेल्दी है, मेरे लिए ये हेल्दी है। किसी के मुंह में कभी छाले हो गए, वो बोलता है ठंडा ठंडा पियो। किसी के दांत का कोई काम ऑपरेशन या कुछ करा गया, डॉक्टर बोलता है आइसक्रीम खाओ, लिमका पियो, और मेरा गला खराब है तो मुझे बोला जाता है गर्म पानी पियो, स्टीम लो, समझ गए? तो अलग अलग है। तो हेल्दी अनहेल्दी की भी कोई परिभाषा नहीं है कि भाई ये हेल्दी है, ये अनहेल्दी है, ऐसा कुछ नहीं है। कई लोग, कई जीव इसे मर रहे हैं कि भाई उनका बीपी बहुत लो है, उनको बोला जाता है आप तला हुआ खाओ, आप नमक लो ताकि आपका बीपी हाई हो। कई ऐसे हैं जिनका बीपी बहुत हाई है, उन्हें बोलते हैं बिल्कुल ना लिया जाए। तो what is healthy, what is unhealthy, ये यही भगवान, मैं आपको जो सिंप्लीफाई करके बता रहा हूँ, ये भगवान समझाने की कोशिश करे कि ऐसे कोई तत्व होते नहीं, इन सबसे ऊपर एक तत्व होता है जिसको भगवान की सत्ता बोली जाती है। हर आदमी सोचता है कि मैं अपनी तरफ से अच्छा ही कर रहा हूं, पर तब भी बीमार होता है, तब भी मृत्यु आती है, सब कुछ होता है ना, इस हिसाब से। तो ये समझना जरूरी है कि गुण दोष से ऊपर भगवान की सत्ता है। बस ये यही जो बात बता रहे हैं, ये पूरे अध्याय में यही बात समझाई जा रही है कि जो हम गुण दोष ये सब देखते भी हैं, इससे भी ऊपर एक सत्ता है, और वो ही भगवान उद्धव को समझा रहे हैं कि तुम इसलिए इनका चिंतन छोड़ो, इनकी ये ठीक है, ये खराब है, ये अच्छा कर रहा है, ये खराब कर रहा है, आप किसी पे उंगली मत उठाओ कि ये अच्छा है, ये बुरा है, ये सही कर रहा है, वो गलत कर रहा है। हर व्यक्ति की अपनी प्रकृति है, हर व्यक्ति का अपना स्वभाव है। बहुत सारे प्रकार के मनुष्य हैं, सब अलग अलग प्रकार से बने गए हैं और सबके अलग अलग प्रकार के लिए वेदों में अलग अलग बातें कही गई हैं। तो इसीलिए, और वेदों में जो बातें कही गई हैं वो इस प्रकार से कही गई है कि जो जहां है वो वहां से ऊपर उठ सके। जो ज-, अब इसी को थोड़ा और डिफाइन करके आगे श्लोकों में भगवान बताएंगे।
जो लोग न भक्ति योग को मानते हैं, न ज्ञान योग को मानते हैं और ना ही कर्म योग को मानते हैं। हमने तीन योगों की कल चर्चा करी थी कि इन तीन योग में लोग होते हैं, पर ऐसे भी लोग हैं जो वर्णाश्रम धर्म को भी पालन नहीं कर रहे, वो भक्ति योग का भी पालन नहीं कर रहे, वो ज्ञान योग का भी पालन नहीं कर रहे और वो कर्म योग का भी पालन नहीं कर रहे। तो भगवान ने बोला उनके लिए ये गुण दोषों को देखना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि मर्यादा भंग ना हो, जो जीवन जीने की एक मर्यादा है वो मर्यादा भंग ना हो, इसीलिए देश, काल और परिस्थिति के हिसाब से सही और गलत बोला जाता है। अब बोला भी तो गया ना कि ये सही है ये गलत है, तो किस परिस्थिति के हिसाब से देश, काल और परिस्थिति ये। और आगे बताया गया कि छह प्रकार के, आगे भी बताया गया कि छह प्रकार, ये तीन प्रकार से ही बताया गया और आगे बताया गया कि सिक्स फैक्टर्स हैं जो डिफाइन करेंगे किस व्यक्ति के लिए क्या सही है। अब जैसे यहां देश, काल और परिस्थिति बताया गया, तो देश मतलब स्थान, और अपवित्र स्थान किनको बताया गया? अपवित्र स्थान मतलब जहां पे ब्राह्मणों की, वैष्णवों की सेवा ना होती हो, कोई ना करता हो, कोई यज्ञ इत्यादि जहां पे पूजा अर्चना ये सब ना होता हो। और यही साइमल्टेनियसली उल्टा भी है कि जहां पे ब्राह्मणों की सेवा करने वाला हो, जहां किसी एक ब्लॉक में भी मान लो कोई वैष्णवों का सेवा करने वाला हो, और अगर बहुत वैष्णव सेवी है तो उस पूरे शहर का भी एक व्यक्ति कल्याण कर सकता है। अगर हमारे आसपास कोई वैष्णव सेवी है तो उस वैष्णव सेवी के जो वायु तक वो वैष्णव सेवी शुद्ध कर देता है। वायु में भी ऐसे कण आ जाते हैं कि हमें भी भक्ति मिलेगी उसके केवल साथ रहने से, इतना पवित्र कर देते हैं। और दूसरी तरफ ऐसी जगह जहां वैष्णव सेवा होती ना हो या वैष्णवों का तिरस्कार होता हो, निंदा होती हो, तो बोलते हैं वो स्थान ही अपवित्र है, वहां रहना ही नहीं चाहिए। उसके भी दोष लग जाते हैं हम लोगों को ऐसे व्यक्तियों के साथ रहने के। जहां बिल्कुल यज्ञ पूजा अर्चना इत्यादि ना होती हो, जहां मांस खाने वाले हों, जो नॉनवेज खाने वाले आसपास हो, साथ में हो, तो इन लोगों का दोष भी लगता है। और जहां पे भूमि बंजर हो, जो बंजर भूमि है, वो स्थान बताए गए कि ये अपवित्र स्थान बताए गए हैं। और समय, देश, काल, परिस्थिति, तो काल, अच्छा काल क्या है, अच्छा समय क्या है? बोलते जब कर्म करने की सामग्री भी मिल सके और कर्म हो भी सके। कर्म योग के लिए हम वो कार्य कर भी पाए जो करना चाहते हैं, और कार्य करने की सामग्री भी हमारे पास उपस्थित हो। आप कोई काम करने लगे, आपके पास सामग्री नहीं है, तो वो कार्य, वो समय जो है वो बोलेंगे कि ये अभी ठीक समय नहीं है, ये उपयुक्त समय नहीं है। तो कब बोलेंगे कि समय सही चल रहा है कि आपने सही टाइम पे सही चीज सोची और आपको सामग्री भी मिल गई, आपने वो कर दी, तो ये आपका अच्छा समय चल रहा है। और बहुत सारे फैक्टर्स मैटर करते हैं किसी को भी शुद्ध अशुद्ध, पाप पुण्य, अच्छा बुरा कहने या समझने में, इसमें भी फिर बड़े मल्टीपल फैक्टर्स हैं कि किस हिसाब से भगवान ने ये गुण और दोष बताया। जैसे पानी है, अब वही पानी अगर नदी से बहता हुआ आ रहा है तो उस पानी को बोला जाएगा शुद्ध पानी है, और वही पानी अगर किसी गड्ढे में से निकाला गया तो वो अशुद्ध पानी है, वो अशुद्ध हो गया वो पानी। हड्डी है, अब अगर हम मान लीजिए सुबह अर्चना कर रहे हैं और किसी पशु की हड्डी हाथ लग गई तो क्या बोलोगे कि ये अपवित्र हो गया, अपवित्र वस्तु को हमने हाथ लगा लिया। पर हम शंख बजाते हैं, मुंह से भी लगाते हैं और बजाते हैं, तो शंख भी एक प्रकार की हड्डी है, तो वो अपवित्रता नहीं मानी जाती। जो हम मृदंग बजाते हैं इसमें भी बोला जाता है कि चमड़े का इस्तेमाल होता है, पर अगर वैसे किसी की फ्लैश को, चमड़े को हाथ लग जाए अगर पशु की, या लेदर वगैरह जैसे हम लोग इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि हम अपवित्र मानते हैं, पर मृदंग में उसको पवित्र मान लेते हैं। मूत्र अगर किसी का हाथ लग जाए या कुछ हो जाए तो अपवित्र, और वही मूत्र गाय का हो तो, तो पवित्र हो गया, तो वो पवित्र हुआ। अब ऐसे ही फूल आया तोड़ के, आपने वो फूल तोड़ के भगवान को ऑफर किया तो पवित्र है, पर वही फूल किसी ने सूंघ लिया और फिर आपको दे दिया तो अब वो ऑफर नहीं हो सकता, अब वो अशुद्ध हो गया। तो बड़े सारे मल्टीपल फैक्टर्स डिफाइन करते हैं कि गुण क्या है, दोष क्या है, शुद्ध क्या है, अशुद्ध क्या है, ये भगवान उद्धव को समझा रहे हैं। और इन सबसे ऊपर फिर एक भगवान की सत्ता है जो प्रेमी भक्तों के लिए है, जहां जहां प्रेमी भक्तों की एक सत्ता है, जहां पे भगवान बता रहे हैं कि वो मेरी इस सत्ता से ऊपर चले जाते हैं, फिर वो, वो फिर ये सब चीजें उनको मैटर नहीं करती। और कई सारी ऐसे भी है कि व्यक्ति की अपना भजन कैसा है, व्यक्ति का अपना अस्तित्व कैसा है, तो उसके अस्तित्व पे, उसके भजन पे, उसके करेक्टर पे ही कई अशुद्ध चीजें वो उसके लिए अशुद्ध नहीं मानी जाती और दूसरे के लिए अशुद्ध मानी जाती है। जैसे अगर सस्ते में समझे तो मैंने आपको बताया ना कि कोई बर्फ डाल के आज भी पानी पी रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रही, और किसी को जरा सा पानी ठंडा पिला दो तो उसका गला खराब हो जाता है, समझ गए? तो वो उसके लिए खराब है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता दूसरे व्यक्ति को। अब हम कहें कि ठंडा पानी तो खराब ही होता है, तो ये बात गलत हो गई कि अगर हम ऐसे कह दें ये खराब हो गया। और अपनी शुद्धि का भी व्यक्ति ध्यान रख सकता है। जैसे मान लीजिए बाहर से कितनी भी अशुद्धि आ रही हो, पर हम अपना जैसे नहाने का, धोने का, हाथ धोने का ध्यान रखें, अपने दान पुण्य का ध्यान रखें। नहाना धोना ये शरीर शुद्ध करता है, दान पुण्य करना हमारा धन शुद्ध करता है, तपस्या करना हमारा मन शुद्ध करता है। तो इस प्रकार से कई कई प्रकार से अपने आप को भीतर से भी और बाहर से भी शुद्ध किया जा सकता है। जो मंत्र हम लोग स्मरण करते हैं, अगर ठीक ज्ञान के साथ और मन लगा के गुरु प्रदत्त मंत्र अगर जपा जाए तो वो मंत्र आपको शुद्ध करता है। और अगर कर्म भगवान के लिए किया जाए, जिसे कर्म योग भी बोलते हैं, कोई कर्म आप भगवान के ही लिए कर रहे हो तो वो कर्म भी आपको शुद्ध कर देता है, समझ गए? तो वो चाहे कैसा भी हो। तो इसीलिए अब यहाँ पे भगवान ने बताया कि कुल मिला के अगर ये सारा देखें तो अब छह फैक्टर्स ऐसे हैं जो डिपेंड करते हैं गुण और दोष बोलने के लिए कि भाई ये गुण है या दोष है। वो क्या है? देश, काल, पदार्थ, कर्ता, मंत्र और कर्म। समझ गए? आप क्या कर्म कर रहे हो ये डिफाइन करेगा, कौन ये कर्म कर रहा है ये भी डिफाइन करेगा, और आप मंत्र क्या जपते हो ये डिफाइन करेगा, आप किस स्थान में हो, किस काल में हो और किस पदार्थ से वो कार्य कर रहे हो। ये सिक्स फैक्टर्स हैं जो डिफाइन करते हैं कि भाई वो शुद्ध माना जाएगा या अशुद्ध माना जाएगा, वो ऑस्पिशियस है कि वो इनऑस्पिशियस है, वो सही है कि वो गलत है। बस ऐसे बैठ के हम किसी को डिफाइन नहीं कर सकते कि ये गलत हो गया, ये सही हो गया। और इसी इसी बात से कई बार ऐसा हो जाता है कि कई बार गुण ही दोष बन जाते हैं और कई बार कईयों के दोष ही उनके गुण बन जाते हैं, ऐसा भी होता है। क्वाचित गुणों अपि दोषा स्याद दोषो अपि विधिन गुना। दोष गुण बन जाते हैं और गुण दोष बन जाते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे आपके पड़ोसी के घर में मान लो आग लग गई और अंदर लोग हैं और एक व्यक्ति अपनी छत से उनकी छत पे टाप के गया और उनकी छत तोड़ दी और छत तोड़ के उसने ऊपर से वो बंदे निकाल लिए, वो व्यक्ति निकाल लिए जो आग में लगे हुए थे। अब आपने आज जो उनकी छत तोड़ दी, तो अब हम बोले सिर्फ इतनी बात बताई कि ये व्यक्ति ने अपने पड़ोसी की छत तोड़ दी। अब ये गुण लग रहा है कि दोष? ये दोष है, ये दोष है कि उसने अपने उसकी छत तोड़ दी। पर अब अब आप बताओ कि वहां आग लगी हुई थी, लोग फंसे हुए थे और उसने छत तोड़ के उसे निकाल दिया, तो उसे ब्रेवरी अवार्ड दे देंगे, इतना बढ़िया काम किया, तो ये बहुत बड़ा गुण बन गया जो दोष है। आगे पीछे आप पत्थर मार के उसकी खिड़की का शीशा भी तोड़ दोगे तो वो आपको मार देगा, और आज आपने छत भी तोड़ दी तो वो आपका जीवन भर आभार प्रकट करेगा। समझ गए? तो ऐसे ही कई बार गुण दोष बन जाते हैं, दोष गुण बन जाते हैं। ये भगवान उद्धव को पहले बता रहे हैं कि देखो ये बड़ा कंफ्यूजिंग है, किस लिए मैंने गुण दोष डिफाइन किए और किस लिए मैंने तुम्हें कहा कि गुण दोष से ऊपर उठ जाओ, इन गुण दोष पे ज्यादा दृष्टि ना डालो। बच्चों के लिए बताया गया कि बच्चे अगर आठ साल तक जो सही या गलत समझते हैं या करते हैं, उसका फल उनके माँ बाप को लगता है, उनके कर्मों का फल उसके माँ बाप को मिलेगा, क्योंकि आठ साल की आयु तक बच्चा ठीक से डिफाइन नहीं कर पाता कि सही क्या है गलत क्या है, वो अपने विवेक से जान नहीं पाता कि किस समय क्या सही है क्या गलत है। तो आठ साल तक माता पिता को उसके कर्मों का फल लगता है, क्योंकि जैसी बुद्धि उन्होंने दी है वो उससे ही सोचेगा, मतलब उन्हीं की मानसिकता उस बच्चे में रिफ्लेक्ट हो रही है आठ साल तक के बच्चे में।
अच्छा, अब कई बारी ऐसे भी बताया गया कि कई बारी कई कर्म ऐसे हैं जो किसी व्यक्ति को नीचे गिरा देते हैं, और कोई व्यक्ति ऐसे है कि उसको वही नीच कर्म उसको नीचे नहीं गिरा पाता। जैसे एक ब्रह्मचारी है या एक सन्यासी है, एक सन्यासी का किसी स्त्री के साथ संबंध हो गया तो वो अपने स्तर से नीचे गिर गया, और वहीं एक व्यक्ति जो आज तो ब्रह्मचारी है मगर गृहस्थ में प्रवेश करना चाहता है, उसका एक स्त्री से संबंध हुआ, उसने विवाह कर लिया और गृहस्थी में आ गया, तो अब उसका पतन हुआ? उसका पतन नहीं हुआ। पर वही अगर सन्यासी कर ले, संबंध बना ले और विवाह का सोचे तो वो पतन माना जाएगा, क्योंकि वो अब ऊपर चला गया, अब उस स्थिति में जाके नीचे आना पड़ेगा उसको। तो ऐसे गृहस्थी भी भगवत प्राप्ति कर सकता है। वो ब्रह्मचारी जिसके अपने स्त्री, एक किसी स्त्री के साथ संबंध बनाया, विवाह कर लिया, वो भजन करके भगवत धाम जा सकता है, पर वही कार्य वो सन्यासी कर ले तो भगवत प्राप्ति नहीं हो सकती, तो उसका पतन हो जाएगा। समझ गए? तो इसलिए अब ये अलग-अलग उदाहरण से भगवान ये बता रहे हैं कि देखो कितने सारे फैक्टर्स मैटर करते हैं। कई बार दोष गुण बन जाता है, गुण दोष बन जाता है, कई बार एक व्यक्ति के लिए वो दोष है, दूसरे व्यक्ति के लिए वो दोष ही नहीं है, वो उसको कोई उससे फर्क ही नहीं पड़ता। और कई ऐसे भी हैं, जैसे कई दोष हमारे ऐसे हैं, भगवान ने बताया कि जो हम अगर आइडेंटिफाई कर ले कि ये मेरे दोष हैं और इसी के कारण मेरा चित्त खराब हो रहा है, तो केवल एक त्याग भी, हम ऐसे तो पढ़ते हैं ना बहुत सारे त्याग कि ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, तो केवल एक त्याग, जैसे जो मैंने अपना एक आइडेंटिफाई किया कि ये मेरा एक कर्म है जो खराब है, ये मेरा एक कर्म है जो मेरा चित्त गंदा करता है, यही मेरा एक मानसिकता है जो मुझे मेरे भजन से नीचे गिरा देती है, ये मैंने खुद आइडेंटिफाई किया। अब ये बात कहां से आई? ये बात इसलिए आई कि ये डेफिनेशन फिक्स करना मुश्किल है कि ये गुण है, ये दोष है, ये गुण है, ये दोष है। अब आपके लिए कोई दोष है, मेरे लिए नहीं हो सकता, या मेरे लिए कोई दोष है, हो सकता है आपके लिए ना होता हो। तो मैं अपने आप से आइडेंटिफाई करूं कि कौन सी ऐसी चीज है जो भजन से मेरे मन को नीचे गिरा देती है, जो मेरे मन को भजन से अलग कर देती है, वो मैं देखूं, मेरे लिए वो दोष है। आप समझ गए? हो सकता है वो यूनिवर्सली दोष ना हो, पर अगर उससे मेरा पतन होता है तो मेरे लिए वो दोष है। अब मेरे लिए तो जो एक चीज मुझे समझ में आ रही है कि ये मेरे लिए दोष है, वो भगवान बता रहे हैं कि अगर वो व्यक्ति उस चीज को त्याग दे, ये बात समझ के कि भाई मेरे लिए ये दोष है, तो इस एक्ट से ही उसकी मुक्ति हो सकती है, वो भगवान को प्राप्त कर सकता है। और ऐसे ही भगवान की प्राप्ति की जा सकती है कि हम देखें कि किस मानसिकता से, किस क्रिया से मेरा भजन में मन हटता है, ये हम आइडेंटिफाई करें। ये मैंने आइडेंटिफाई किया और उसका मैंने त्याग कर दिया तो मेरी तुरंत और शीघ्रता से भगवत प्राप्ति हो सकती है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात भगवान ने बताई है कि इसमें मत जाओ, चार लोगों से मत पूछो कि यार ये क्या गुण, ये गुण है, क्या ये दोष है, क्या मैं ऐसे करता हूं ये दोष है। हो सकता है चार लोग बोले कि ये दोष नहीं है, क्योंकि उन चारों को वो मैटर नहीं करता, पर हो सकता है कि आपका उससे बहुत भजन गिरता हो। हो सकता है चार लोग रोज फिल्मों के गाने सुन लेते हो, उनको फर्क ही नहीं पड़ता, वो सोचते ही नहीं, वो उस बारे में चिंतन ही नहीं करते। पर हो सकता है मैं अगर एक भी फिल्म का गाना सुन लूं या मैं एक भी मूवी देख लूं तो वो देखने से मेरे दिमाग में वही घूमती रहती है, घूमती रहती है, घूमती रहती है और मेरा उसी से पतन हो रहा है। तो डिफाइन नहीं है कि भाई ये दोष है कि नहीं है। एक व्यक्ति स्वभाव से ऐसा था कि वो हफ्ते में तीन बार सिनेमा हॉल जाता था, आज भजन में आने के बाद उसने ऐसा कंट्रोल किया कि महीने में एक बार टीवी पे खाली पिक्चर देखता है। तो अगर देखा जाए तो उसकी अवस्था में उसको बोला जाएगा कि ये उसका गुण है कि वो महीने में एक पिक्चर देखता है। अब हमने देखा गुरुजी बड़ा तारीफ करते हैं इसकी, ये पिक्चर एक देखता है महीने में, इसकी तारीफ होती है। अब हम नहीं देखते थे, हमने भी देखना शुरू कर दी, तो फिर हम भी महीने में एक पिक्चर देखते हैं, तो वो दोष बन गया। क्योंकि अब मेरे लिए तो वो दोष है क्योंकि हम देखते नहीं है, आप समझ गए। तो इसीलिए ये डेफिनेशन नहीं है कि ये गुण है ये दोष है। हमें हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि मेरा ग्राफ ऐसे जाता हो, ऊपर को चले, नीचे को ना आए। कौन सी चीज और बाधा बन रही है जो भगवान में मन लगाने से रोक रही है, मैं अपने भीतर वो देख के उसे हटा दूं। मैं ये ना देखूं कि अब मैं एक पिक्चर देखता हूं, एक अलग उदाहरण बता रहा हूं, मैं हफ्ते में एक पिक्चर देखता हूं और पूरा हफ्ता मेरे दिमाग में वो पिक्चर चलती रहती है। और माताएं अगर कोई देखती हूं तो वो ये देखती हूं कि भाई इसने आजकल क्या ट्रेंड चल रहा है, क्या पहना हुआ है, क्या ये है, ये है, यही सब हमने सोशल मीडिया में और इधर उधर देखा। अब मेरा दिमाग उधर ही चलने लग गया, समझ गए। अब हमने किसी को पूछा कि भाई अगर कभी कोई ऐसे हफ्ते में एक आध बार फेसबुक या इधर उधर देख ले तो क्या इससे भजन में कोई बहुत ज़्यादा हानि हो जाती है? उसने कहा नहीं, नहीं इससे क्या हानि हो जाती है। अब उसकी ना होती हो, पर आपका मन जानता है कि जब आप देख लेते हो तो आपके मन में पूरा हफ्ता यही बात चलती रहती है। तो इसीलिए ये गुण दोष डिफाइंड नहीं है। आप देखो कि मेरे लिए ये दोष है, ये मेरे भजन में बाधा बन रही है, तो मैं उसको हटाऊं बस। मुझे चार लोगों के स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है कि भाई ये दोष है कि नहीं है, ये दोष है, क्योंकि हम ऐसे ही बंदे ढूंढते हैं जो ये बात बोले कि नहीं नहीं इससे कुछ नहीं होता, नहीं नहीं इससे कोई, और फिर हम अपने मन को समझा लेते हैं कि हाँ यार इससे थोड़े कुछ होते हैं, तो सब करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए।
इसीलिए यही बात भगवान उद्धव को समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि गुण दोष औरों के हिसाब से नहीं देख के अपने भीतर से देखें कि मेरे लिए ये है, बस मैं इससे ऊपर उठ के भजन करूं। आगे वही जो 19, 20, 21 श्लोक हैं, बिल्कुल वही जो हम भगवत गीता में हमने बड़ी लंबी चर्चा करी है, ध्यायंस्तु विषय पुंसा संगतेषु उपजायते, इसमें ऐसे ही बोला गया विषयेषु, जो ध्यायंस्तु विषय पुंसा है इसमें ऐसे बोला गया विषयेषु गुणाध्यासात पुंसा, बिल्कुल वही वर्ड थोड़े आगे पीछे करके, ध्यायंस्तु विषय पुंसा संगत तेषु उपजायते, कि जब आप किसी विषय का ध्यान करते हो तो आपका मन भी वही विषय बन जाता है, और बहुत ध्यान करते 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 उससे आसक्ति हो जाती है, ना मिलने पर क्रोध हो जाता है, और नहीं तो किसी से बहुत बड़ा झगड़ा भी हो जाता है, ये 20वें नंबर श्लोक में बताया। और फिर झगड़ा होने पे फिर बहुत ज्यादा क्रोध हो जाता है, फिर ध्यान तो विषय पुंसा संगत तेषु उपजायते, संगति संजायते कामा कामा क्रोध अभिजायते, क्रोधा भवती सम्मोह समरोता। तो इससे करते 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 बुद्धि नाश, बुद्धि नाशो प्रणश्यति, स्मृति विभ्रम, स्मृति विभ्रम बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशो प्रणश्यति। और यही बिल्कुल 21वें नंबर में बताया श्लोक में कि जब उसकी बुद्धि का नाश हो जाता है तो व्यक्ति मृत समान है। ऐसा व्यक्ति जिसकी बुद्धि नाश हो गई उसके जीने का क्या लाभ? वो बोलते वो तो सांस भी लेता है तो समझो अगर जी रहा है, सांसें चल रही हैं, तो उस व्यक्ति को एक वृक्ष के समान समझो। यहाँ वो गुण मत लेना तृणादपि सुनीचेन और तरोड़पि सहिष्णुता का, ये वो बोले गुण से नहीं कंपेयर कर रहे, ये ऐसे देख रहे हैं कि बस पेड़ खड़ा ही है, जिंदा है, खड़ा है बस, और कुछ कर नहीं पा रहा। तो वो व्यक्ति भी बिल्कुल ऐसा जड़ ही है कि वो कभी किसी के कोई काम नहीं आवा सकता, बस उसका मन खत्म हो गया। जब उसकी बुद्धि खत्म हो गई तो खत्म हो गया, बस केवल सांस ही चल रही है। अब कोई बोले कि भाई वेदों में तो ऐसी बातें लिखी हैं, वेदों में तो लिखा है कि ये कर सकते हैं, वेदों में तो लिखा है, वेदों में तो ये भी लिखा है कि जो शूद्र है वो थोड़ी बहुत कंट्रोल्ड वे में मदिरा का पान भी कर सकता है, पर बाकियों के लिए मना है, ये सब मना है, तो वो इसीलिए लिखा है। मैंने उस दिन भी बताया था, स्वभाव से शूद्र जो है, तो इसलिए लिखा है कि भाई जो जहां जिस स्थिति में है वो वहां उस स्थिति से उसको ऊपर लेके आए। जैसे अभी अभी हमने उदाहरण दिया कि हफ्ते में 4 मूवी देखने वाले को अगर आपने कह दिया कि भाई तू महीने में एक पिक्चर देख सकता है, तो जो ये कह दिया महीने में एक पिक्चर देख सकता है, ये वो व्यक्ति के लिए नहीं है जिसने पिक्चर देखी नहीं कभी। वो ये कहे कि भाई देख सकता है। जैसे वो एक गजल है, थोड़ी थोड़ी पिया करो, तो एक आदमी जो नहीं पीता है उसने सुना अच्छा कह रहे थोड़ी थोड़ी पिया करो। जो ज्यादा पीता है उसने बोला अजय अरे राय दे रहा है थोड़ी थोड़ी पिया करो। तो अब जो ज्यादा पीता है उसके लिए तो अच्छी बात है, थोड़ी थोड़ी पिया करो। ये शास्त्रों में लिखा है थोड़ी पिया करो, जो उनको कंट्रोल्ड वे में पीनी चाहिए, मदिरा का पान करना चाहिए। और जो नहीं पीता है उसने सुन लिया थोड़ी थोड़ी पिया करो, उसने पीना शुरू कर। इसीलिए बोला गया है जो इसमें लिखा जाता है कि वेदों की फ्लावरी लैंग्वेज में मत जाओ, कि वेदों में लिखा है कि ऐसे होगा ऐसे, ये बिल्कुल ऐसे समझो कि जैसे एक बच्चे को टॉफी दे के कार्य कराया जाता है, समझ गए? एक बच्चे से काम कराना उसको टॉफी चॉकलेट दे दो, फिर आप जो कहोगे वो करेगा। तो इसीलिए वेदों में इस प्रकार की बातें भी कहीं लिखी गई हैं, वो उन लोगों के लिए जिनकी स्थिति फिर वो बच्चे जैसी है, उसको बड़ा करने के लिए, पर बड़ा व्यक्ति फिर वो कार्य ना करने लगे। इसीलिए भगवान ने बोला कि वेदों को कोई ठीक से समझ नहीं पाता जनरली, इसीलिए गुरु के संरक्षण में वेदों को समझना चाहिए। स्वच्छंद भाव से पढ़ने से गलत बात समझ में आ जाती है। वेद कभी किसी को 25वें श्लोक में बोला गया कि आप एक बात खुद सोचो, वेद तो भगवान की वाणी है, क्या भगवान की वाणी कभी किसी को इंद्रिय तृप्ति की ओर प्रेरित करेंगी? क्या वो बोलेंगी कि इंद्रिय तृप्ति करो? नहीं। अगर हमें लगता है कि वो बोल रही है क्योंकि हम गलत तरीके से पढ़ रहे हैं, वो हमारे लिए नहीं है, वो जो जिस स्थिति में है उस स्थिति से ऊपर आ सके उसके लिए है। जो व्यक्ति इंद्रिय तृप्ति करते हैं वो ये समझते नहीं कि हमारे हृदय में भगवान स्थित है, हमारे हृदय में है, हृदय स्थितम, 28वें श्लोक में ये बात बोली गई। और जो वेदों को ठीक प्रकार से नहीं समझते, क्योंकि वेदों में अब लोग ऐसे श्लोक निकाल के दिखा देंगे आपको जहां पे लिखा है कि आप मांस भक्षण भी कर सकते हो, ऐसा लिखा है, पर ऐसा किस परिस्थिति में लिखा है, ऐसा किन जीवों के लिए लिखा है? क्या हम जैसे जीवों के लिए लिखा है जो यहाँ पे रह रहे हैं शहर में, वो जाएं और मांस पका के खाएं? नहीं, ऐसा नहीं लिखा। बड़ी अलग परिस्थितियों वाले जीवों के लिए लिखा है। पर आपने वो सारा समझा नहीं, आपने केवल ये देख लिया कि अच्छा मांस खा सकते हैं और मांस खाना, मांस भक्षण करना शुरू कर दिया और बोला तो ये तो तुम्हारे वेदों में भी लिखा है कि भैया खा सकते हैं, तो ये बात गलत हो गई। वो वेदों को ठीक से जाने नहीं जो इस प्रकार से एक मासूम पशुओं की हत्या करके उनको मार के खा रहे हैं। एक जैस जिस प्रकार एक खराब बिजनेसमैन होता है ना, जो मूर्ख व्यापारी है, तो वो मूर्ख व्यापारी क्या करता है, वो बेकार के काम में लगा रहता है और जो उसका मेन कमाई का स्रोत है, जिससे मेन पैसा कमाया जा सकता है, वो चीज़ छोड़ देता है और छोटे बेकार के कामों में लगा रहता है। तभी बोलते हैं ये मूर्ख व्यापारी है, इसे पता ही नहीं व्यापार कैसे करते हैं, ये छोटे छोटे काम करता रहता है और इतनी बड़ी बड़ी डील छोड़ देता है। तो ऐसे ही इकतीसवें अध्याय में यही बात बोली गई कि वो जीव एक मूर्ख व्यापारी की तरह है जो अपने मनुष्य जीवन का जो मेन कार्य है, हमारे मनुष्य योनि का मेन कार्य क्या था कि हम जन्म मृत्यु से ऊपर उठ जाएं। जैसे मैंने कल बताया था, चौरासी लाख योनियां, उनमें से केवल एक ऐसी योनि, ना पूरे नर्क में ना पूरे स्वर्ग में ऐसी कोई योनि है जो भगवत प्राप्ति कर सके। और हमें एक केवल मौका मिला कि हम भगवत प्राप्ति कर सके, और हम उस मौके को छोड़ के और ये छोटी छोटी इंद्रिय तृप्ति करें, ये मीट खाने की, मांस खाने की। अरे आप, आप अपने से नीचे पशुओं को देखो, सारे पशु मांस खाते हैं, सारे पशु मांस खा रहे हैं, सब एक दूसरे को मार के खा रहे हैं। तो आप अगर यही कार्य करना चाहते हो तो ये तो पशु योनि में भी हो रहा है, फिर आपने मनुष्य योनि में क्यों वेस्ट कर रहे हो अपना जन्म? यहाँ पे आने का क्या फायदा उठाया आपने? तो इसीलिए बोला गया मूर्ख व्यापारी है, ये छोटे छोटे इंद्रिय तृप्ति कर रहा है जो पशु भी करते हैं, वो करने की क्या जरूरत है? ऐसा कार्य करो जो इस योनि में ही कर सकते हो और कहीं कर नहीं सकते। इसीलिए ठीक प्रकार से वो लोग वेदों को समझ नहीं पाए। वेदों में कई जगह देवी देवताओं की पूजा भी लिखी है, पर भगवान ने यही बताया जिसका मन जैसा हो उसको उस प्रकार से उस मानसिकता से ऊपर लाने के लिए वो देवी देवताओं का भजन लिखा गया है। पर अंततोगता तो मेरा ही भजन बताया गया है, और वहां से करते करते उस जीव को मेरा ही भजन करना होता है। इस कॉन्फिडेंशियल बात को वेद की जीव समझ नहीं पाया, वो केवल मैं ही समझा सकता हूं और वो मेरे ही द्वारा जो गुरु हैं, जो सदगुरु हैं, वो समझाते हैं। वो क्या समझाते हैं कि देखो, चाहे कर्म कांड हो, चाहे उपासना कांड हो, या चाहे ज्ञान कांड हो, तीनों में ही अल्टीमेटली जो वेदों में इस प्रकार से बताया गया, ज्ञान, उपासना और कर्म कांड। तो जैसे लोग कर्म कांड में अब लगे हुए हैं कि ये इस दिन ये कर लेना चाहिए, इस दिन ये कर लेना चाहिए, थर्सडे को ये करना चाहिए, फ्राइडे को ये करना चाहिए, सैटरडे को ये करना चाहिए, यहाँ पे जाके इतना किलो अनाज डाके यहाँ पे नदी में जाके फेंकाओ महाराज, और वो लेके वो उसको दे आओ, वो जाके जमुना के बीच में डाला, वो मछली को आटा डाल दो, ये कर दो, वो कर दो। ये सब जो कर्मकांड की बातें हैं, ये केवल कर्मकांड वही समझता है जो ठीक से वेदों को, शास्त्रों को जान नहीं पाया। अब जो बिल्कुल डिग्रेडेड है, एकदम ऐसे कि उसका कोई भगवान से लेना देना नहीं है, कोई भक्तों से लेना देना नहीं है, कोई सेवा का पता ही नहीं कि जीवन में कभी करना भी है, तो केवल स्वार्थी है। तो उसको क्या लॉलीपॉप दी जाती है कि अगर तेरे को अपना स्वार्थ सिद्ध करना है, हाँ हाँ करना है, करना है, करना है, तो जाओ बेटा वहां जाओ, वहां जाके इतने कुत्तों को रोटी डाल के आओ, वहां जाओ वहां मछलियों को वो आटा डाल के आओ, वहां जाओ वहां पे जाके इनको इतना खाना खिला के आओ, वहां जाओ उस मंदिर में वो आटा दान करके आओ। ये सब क्यों बोला जाता है? ये कर्मकांड है। अब किसको बोला गया? जो बिल्कुल कुछ नहीं करता उसको बोला थोड़ा ऊपर उठ, यहाँ पे आगे कर, अब एक आदमी भगवान का भजन कर रहा है, गायत्री मंत्र लिए बैठा है, स्वरूप लिए बैठा है, वो बैठा है और उसके पास कोई विपदा आ गई और उसको बोला कि अच्छा अच्छा अगर आपको ठीक करना जाओ जाओ वो फलाने मंदिर में जाओ, वहां जाके इतना ये सब करके आओ, ये ये वाले व्रत रखो, ये इतने शनिवार व्रत रखो, ये करो वो करो, और महाराज वो वो करने के लिए बैठ जाए तो पतन हो गया कि नहीं हो गया? और फिर वो बोले ये देखो ये तो वेदों में लिखा, अरे आपके लिए थोड़े लिखा है, आप तो परम परमेश्वर के पास पहुंच गए। जो ठाकुर जी का भजन कर रहा है उसको क्या जरूरत है ये सब करने की? अपना हरि नाम लेता हो, हरि नाम महामंत्र लेता हो जो अपने महाप्रभु दे के गए इस युग के लिए, और वो वो छोड़ के दूसरा मंत्र करने लग जाएगा, इससे मेरे बच्चे की शादी हो जाएगी, मैं ये वाला कर लेता हूँ। अरे तुम महामंत्र छोड़ के ये करने लग गए, आपके लिए थोड़े है। वो जो बोल रहे हैं वो ठीक है, पर वो किन के लिए बोल रहे हैं समझो। जो कुछ नहीं कर रहा उसको बोल रहे हैं भाई तेरी ये स्वार्थ सिद्धि हो जाएगी, तू ये कर। हम लोग क्या स्वार्थ सिद्धि के लिए तो ठाकुर जी का भजन कर रहे हैं, उनकी गोद में बैठे, वो देखेंगे क्या करना है क्या नहीं करना, क्या हमसे क्या होना चाहिए हमारे साथ, क्या नहीं होना चाहिए, वो देखेंगे। बात समझ गए? तो इसीलिए उद्धव को भगवान ये इस माध्यम से, इस अध्याय से ये समझा रहे हैं कि उद्धव ये गुण और दोष और ये करना है वो करना है, ऐसे करना, कर्म कांड करना, ये करना, ये उनके लिए है। तुम्हें मैंने अंत में ये इसलिए बताया कि इससे ऊपर उठो, गुण दोष से ऊपर दृष्टि देखो। ये गुणों और दोषों में झांकना ही दोष है। अब जो व्यक्ति ऊपर है वो ये सारी चीजें देखे तो उसके लिए तो दोष बनाना कि तुम इतना नीचे क्यों गए। तो इसीलिए भक्ति मार्ग में ये सब दोष है, इससे ऊपर उठो। बाकी ये अध्याय आज खत्म हुआ, अगला अध्याय कल चर्चा।